भारत में खरीफ फसलों की बुआई में कमी आने का अंदेशा है। भारत में खरीफ या मानसून की बुआई 2022-23 सीजन के लिए 0.3 मिलियन हेक्टेयर से घटकर 4.86 मिलियन हेक्टेयर रह गई है, जो कि सरकारी आंकड़ों के अनुसार देश भर में 7.2 फीसद की कमी का अनुमान है। देश में सबसे अधिक मूंगफली उत्पादक राज्य गुजरात में महत्वपूर्ण तिलहन का रकबा 1.9 मिलियन हेक्टेयर से घटकर 1.7 मिलियन हेक्टेयर हो गया है। Solvent extract association of India की माने तो उन्होंने कहा है कि बड़ी संख्या में किसान मूंगफली से कपास और सोयाबीन में स्थानांतरित हो गए हैं, क्योंकि पिछले सीजन में इन दोनों जिन्सों में अधिक कीमत मिली थी। और वहीं उन, उनका ये भी कहना है कि देश में मूंगफली का उत्पादन पिछले वर्ष से लगभग पाँच मिलियन टन की तुलना में मामूली कम रहने की संभावना है। राज्य के कृषि विभाग की माने तो उनका कहना है कि अन्य फसलों के अलावा गुजरात के सौराष्ट्र और उत्तरी गुजरात क्षेत्रों में मानसून के मौसम की देरी से शुरुआत और कम फसल पैदावार गुजरात में मूंगफली के रकबे में कमी के दो मुख्य कारण हैं। सौराष्ट्र और उत्तरी गुजरात क्षेत्रों में कई हिस्सों में किसानों ने इस मानसून के मौसम की पहली बारिश से पहले ही मूंगफली की जगह कपास की बुआई शुरू कर दी थी। अधिकारियों का कहना है कि पिछले एक दशक से कपास और मूंगफली की कीमतें लगभग एक हजार रुपये से तेरह सौ रुपये प्रति दस किलो बीस किलोग्राम तक समान बनी हुई थी, लेकिन पिछले 2021-22 सीजन में किसानों ने अपने कपास के लिए पच्चीस सौ रुपये प्रति 20 किलोग्राम तक की बढ़ोतरी देखी है और उनका कहना है कि इसकी तुलना में मूंगफली की फसल पर रिटर्न ज़्यादा नहीं मिल पाया है। Gujarat state edible oils of association की माने तो पिछले सीजन में गुजरात का खरीफ मूंगफली उत्पादन लगभग तीन दशमलव पाँच मीट्रिक टन था। अब तक अनुकूल मौसम की स्थिति को देखते हुए रकबे में गिरावट के बाद गुजरात में खरीफ मूंगफली उत्पादन में लगभग 20 फीसद की कमी होने की गुंजाइश दिखाई दे रही है। सौराष्ट्र oil मिल्स एसोसिएशन की को उम्मीद है कि पड़ोसी देश चीन से मूंगफली के साथ साथ मूंगफली के तेल की भी अधिक निर्यात मांग शुरू हो गई है। वहीं सौराष्ट्र और उत्तरी गुजरात के मूंगफली उत्पादक क्षेत्रों में हाल ही में बा-, हुई बारिश मूंगफली की फसल के लिए वरदान बनकर आई है। माना जा रहा है कि नवंबर तक मूंगफली उत्पादन, निर्यात मांग और कीमतों से जुड़ी तस्वीर साफ हो जाएगी। लगभग पैंसठ से सत्तर फीसदी हिस्सेदारी के साथ गुजरात देश में मूंगफली का सबसे बड़ा उत्पादक देश है और उसके बाद राजस्थान, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश और कर्नाटक का स्थान आता है। Bureau report, market times TV.